Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो जैसा कि आप लोगों से मैंने वादा किया था कि आपके इंटरमीडिएट के लिए नवंबर 2022 के लिए जो भी अमेंडमेंट्स रहेंगे उसका मैं लेक्चर डाल दूंगा। तो सर नवंबर 2022 के लिए कुछ अमेंडमेंट्स है क्या, उसके लिए आईसीएआई ने क्या इशू किया है? तो आईसीएआई ने एक स्टैट्यूटरी अपडेट इशू किया है for the November 2022 examination for your examination. ठीक है, तो चलिए अमेंडमेंट देखते हैं। पहली चीज तो सर अमेंडमेंट कितने हैं, क्या हमको इसको देखने में बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूम करना पड़ेगा? राइट आंसर is no, बहुत फटाफट हो जाएंगे। I think 20 to 30 minutes के अंदर अंदर आपके अमेंडमेंट कंप्लीट हो जाएंगे अगर आपने मई वाले जितने भी अमेंडमेंट्स थे वो सब कर रखे हैं। एक और चीज बता दूं, जो मैं आज आपको इस क्लास में कराऊंगा वो करना है अगर आपने मेरा मई नवंबर का बैच लिया है, means if you already taken my May और नवंबर का बैच, तो जो मैं अमेंडमेंट कुछ अभी आईसीएआई ने दिए हैं that is not covered in that batch, तो वो आपको करने हैं। बट इसमें काफी अमेंडमेंट ऐसे आईसीएआई ने दिए हैं जो ऑलरेडी अपन बैच में कवर कर चुके हैं, या फिर आप देखेंगे जो मई वाला मैंने जो अमेंडमेंट लेक्चर डाला था यूट्यूब पे, आपने देखा होगा मई के लिए जो अमेंडमेंट लेक्चर, उसमें मैं ऑलरेडी कवर करा चुका हूं। तो चलिए अपन एक काम करते हैं, सबसे पहला अमेंडमेंट जो है वो मैं ऑलरेडी आपके साथ में बात पहले भी कर चुका हूं करके, ठीक है, कि स्लम सेल के केस में फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या लेने का। तो स्लम सेल के केस में फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या लेते हैं, तो मैंने आपको बताया था स्लम सेल के केस में पहले तो क्या होता था, जितना कंसिडरेशन मिलता है ना वो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन लेते हैं, बट अब ऐसा नहीं होता। अब यहां पे क्या होता है, यहां पे लॉ मेकर्स ने बोला आप एक काम करिए, दो एफएमवी में से which ever is higher लीजिए, FMV 1 and FMV 2। इस FMV 1 और FMV 2 में से आपको which ever is higher है वो आपको लेना है क्या, full value of consideration. But FMV 1 किसको बोलेंगे? FMV 1 बोलेंगे fair market value of capital asset transferred by way of the slump sale. मतलब स्लम सेल में जो आप अंडरटेकिंग ट्रांसफर कर रहे हो ना उसका फेयर मार्केट वैल्यू, जो आप ट्रांसफर कर रहे हो उसका फेयर मार्केट वैल्यू, और दूसरा fair market value of consideration monetary और नॉन मॉनेटरी रिसीव्ड और accruing as a result of transfer by way of the slump sale. Means जब आप स्लम सेल में कोई अंडरटेकिंग या कोई बिजनेस या कोई यूनिट बेच रहे हो तो आपको कंसिडरेशन क्या मिल रहा है? कंसिडरेशन मॉनेटरी भी मिल सकता है, उसके साथ नॉन मॉनेटरी भी मिल सकता है, आजकल तो बिटकॉइन भी मिल सकता है, अदर असेट भी मिल सकती है। तो जो कंसिडरेशन आ रहा है, जो कंसिडरेशन आपको मिल रहा है उसका फेयर मार्केट वैल्यू क्या है, which ever is higher जो होगा वो आपको फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन लेना पड़ेगा। ये शायद मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, क्योंकि आप देखेंगे कि आपके क्लास वाले जो नोट्स है, क्लास वाले नोट्स में ये ऑलरेडी मैंने दे चुका है कि आपको FMV 1 और FMV 2 लेना है, कॉम्पैक्ट में आपको ये चीज दे रखी है, ठीक है। और जिन लोगों ने मई वाला अमेंडमेंट लेक्चर अटेंड किया था तो उसमें भी मैंने ये चीज आपको दे रखी थी। चलिए, बट यहां पे वापस रिपीट हो गई।
अब एक और चीज समझना, यहाँ पे इन्होंने बोला, अब आप बोलोगे सर ये फेयर मार्केट वैल्यू कैसे निकालना है, क्या निकालना है, वो सब सीए फाइनल में है, इंटरमीडिएट के लिए नहीं है। आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि स्लम सेल के केस में फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या आएगा, फेयर मार्केट वैल्यू 1 और fair market value 2, whichever is higher. Fair market value 1 किसको बोलेंगे, जो अंडरटेकिंग ट्रांसफर कर रहे हैं उसका फेयर मार्केट वैल्यू, और फेयर मार्केट वैल्यू 2 क्या, जो कंसिडरेशन मिल रहा है उसका fair market value, whichever is higher है वो आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन बना दीजिए। चलिए उसके बाद यहाँ पे है ना एक नोट दे रखा है, और ये जो नोट दे रखा है आईसीएआई ने किस लिए दे रखा है, आपको पता है मैंने आपको यूलिप का एक टॉपिक कराया था, यूनिट लिंक्ड इंश्योरेंस पॉलिसी का, वो यूलिप का टॉपिक कराया था। मैंने बोला था उसमें यूलिप में आप क्या करते हैं, अगर कोई भी यूलिप लेते हैं उसमें 2,50,000 या उससे ज्यादा का premium if you are paid in a year then whatever maturity रहेगा वो टैक्सेबल होगा, ऐसा मैंने बताया था। आईसीएआई ने आपके सिलेबस से यूलिप को हटा दिया है, आपके सिलेबस से यूलिप वाला पार्ट है वो यूलिप वाला पार्ट हटा दिया है। तो आपको जो मैंने यूलिप पढ़ाया था क्लास में वो यूलिप को आप इग्नोर करेंगे, वो आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। तो जहां जहां यूलिप से रिलेटेड था कि यूलिप पे कैपिटल गेन लगेगा वो आपका हटा दिया है, क्योंकि यहां पे आप देखेंगे Hence, student are advised to ignore the ULIP related provision discussed in the above section in the study material. तो स्टडी मटेरियल में जो 45(1) भी मैंने कराया था, एक मैंने यहाँ पे आपको 214 कैपिटल असेट की डेफिनेशन में बताया था, एक 10(10D में बताया था। तो जहां जहां मैंने यूलिप बताया था ना वो आपको इग्नोर करना है। आप अगर अमेंडमेंट लेक्चर देखेंगे तो मैंने जो आपको अमेंडमेंट लेक्चर दिया था, मई वाला जो अमेंडमेंट लेक्चर, जिन बच्चों ने मई का अमेंडमेंट लेक्चर लगाया था, तो अमेंडमेंट लेक्चर लगाते टाइम आपको पता है यहाँ पे बहुत सारी चीजें यूलिप से रिलेटेड दी थी। ये अगर मई के आपके अमेंडमेंट नोट्स आपका कॉपी है, जिनके पास कॉम्पैक्ट है उसमें ये ऑलरेडी सब दे चुके हैं, ठीक है। तो आप देखेंगे तो यहाँ पे एक यूलिप वाला फंडा था, और वो यूलिप वाला फंडा मैंने आपको यहाँ पे सिखाया था। देखो ऑन द पेज नंबर उस बुक में 146 रहेगा शायद, और 146 वाले पेज पे था टैक्सेशन ऑफ यूलिप। तो ये टैक्सेशन ऑफ यूलिप जो था ना, ये पूरा आपको इग्नोर करना है। ये जो दो पेजेस है, ये दो पेजेस को आपको क्या करना है, काटा लगाना है, मींस पूरा आपको इग्नोर करना है। यूलिप आपके लिए एप्लीकेबल नहीं है। तो आप बोलोगे ये तो सर अच्छा मूव है, वेरी गुड। चलिए उसके बाद में एक टीडीएस टीसीएस का जो अमेंडमेंट है, टीडीएस टीसीएस में क्या क्या अमेंडमेंट है, तो सबसे पहली चीज तो ये कि ये भी चीज मैं ऑलरेडी आपको पढ़ा चुका था। एक सेक्शन होती है 194P करके, और 194P में मैंने आपको क्या बताया था कि अगर कोई ऐसा पर्सन है सीनियर सिटीजन जिसकी एज 75 इयर्स या उससे ज्यादा हो चुकी है, जिसकी एज 75 इयर्स या उससे ज्यादा हो चुकी है और उसको सिर्फ दो ही तरह की इनकम मिलती है, एक तो सैलरी मिलती है करके, ठीक है, और सैलरी जिस बैंक में आती है उसी बैंक से इंटरेस्ट मिलता है, तो उसको रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं है। वो क्या करेगा, एक डिक्लेरेशन दे देगा, और वो डिक्लेरेशन देने के बाद वो डिक्लेरेशन देगा और उस डिक्लेरेशन में लिख के देगा करके, ठीक है, कि भैया मेरी ये ये इनकम है और मेरी कोई इनकम नहीं है, तो बैंक उसके बिहाफ पे रिटर्न फाइल करेगी। तो उसमें स्पेसिफाइड बैंक कौन सी होती है, तो यहाँ पे उन्होंने नोटिफाई किया कि जितनी भी शेड्यूल्ड बैंक होती है वो सब तुम्हारी स्पेसिफाइड बैंक है। तो ये कोई, ये भी अमेंडमेंट अपन ऑलरेडी कवर कर चुके थे। आप अगर देखेंगे तो यहाँ पे देखिए इस वाले नोट में या आपके पास जो कॉम्पैक्ट रहेगी उस कॉम्पैक्ट में ये ऑलरेडी यहाँ पे था ये देखिए, ये सेक्शन 194 पी, उसमें मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे ये नेचर ऑफ पेंशन है, नेचर ऑफ इंटरेस्ट है, फिर अपन ने क्वेश्चन भी किया था जॉय वाला। तो देखिए ये नोटिफिकेशन क्या बोलता है, ये जो अमेंडमेंट है, ये अमेंडमेंट क्या बोलता है, इसको एक बार पढ़ते हैं करके, ठीक है। और देखिए क्या लिखा हुआ है, Section 194P require the deduction of tax at source on the basis of rate in force by the specified bank being the banking company as notified by the central government. Central government notify करेगी बैंक्स को कि कौन-कौन सी बैंक ऐसी अंडरटेकिंग लेगी लोगों से। On the total income of the specified senior citizen for the relevant assessment year computed after giving effect of the deduction allowable under chapter 6A. वो असेसी बताएगा कि मेरे ये ये डिडक्शन है तो वो सब लेस करेंगे, उसके बाद बैंक उसका रिटर्न फाइल करेगी। Rebate allowable under section 87A, 87A का रिबेट भी देंगे और उसके बाद अगर कोई टैक्स आता है तो उतना टीडीएस काट के बैंक है वो जमा कराएगी। देखिए क्या लिखा हुआ, अकॉर्डिंगली सीबीडीटी ने नोटिफिकेशन क्या निकाला, accordingly the CBDT, CBDT means income tax department का बोर्ड जो इनकम टैक्स संभालता है, notification number so and so notified specified bank to means a banking company which is a schedule bank. कोई भी ऐसी बैंकिंग कंपनी जो कि शेड्यूल बैंक है and has been appointed as a agent of RBI under so and so section of 1934। अब आपको इसमें इतना याद नहीं रखना, आपको ये याद रखना है कि बैंकिंग कंपनी जो शेड्यूल बैंक है वो स्पेसिफाइड बैंक होगी। अब एक बात समझना, यहाँ पे वापस वही वाली चीजें रिपीट कर रखी है। A specified senior citizen is exempted from filing of his return of income for the assessment year relevant to the previous year in which he has been deducted under section 194P. तो 194 में अगर P में टीडीएस कट गया तो उसको अपना रिटर्न फाइल नहीं करना है। सीनियर सिटीजन मींस किसको बोलेंगे, जिसकी एज 75 इयर्स और मोर हो गई है at any time during the previous year, and उसको कौन सी इनकम है, सिर्फ पेंशन की इनकम है, ओनली उसकी कौन सी इनकम है, पेंशन की इनकम है। Also he should have no other income except interest income received और receivable from the any account maintained by such individual in the same specified bank in which he is receiving the pension income and has furnished a declaration to the specified bank contain, containing that such particular in the prescribed form and verified in the prescribed manner. उसके बाद यहां पे देखो क्या दे रखा है, वापस वही वाली चीज है। The CBDT has wide notification number so and so provide that on furnishing of such declaration in the prescribed form by specified senior citizen, the specified bank has to compute the total income of such specified senior citizen. Means bank वाले है वो आपकी total income निकालेंगे उस senior citizen की and deduct income tax on such total income on the basis of rate in force. जो भी उसका slab rate से वगैरह जितना tax आएगा उस पे वो TDS bank काटेगी under section 195, 194P. After giving effect of deduction allowable under chapter 6A and rebate allowable under section 87A, the effect to the deduction allowable under chapter 6A has to be given based on the evidence furnished by the specified senior citizen during the previous year. Senior citizen जो declaration bank को फाइल करेगा उसमें वो बताएगा कि भैया मेरा ये ये जो है, ये ये जो मेरा है करके, ठीक है, जो डिडक्शन है तो वो डिडक्शन दे देंगे।
A declaration given in the prescribed form and evidence submitting for claiming deduction under chapter 6A by specified senior citizen has to be properly maintained by the specified bank and made available to the principal chief commissioner of income tax or chief commissioner of income tax as and when required. ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट वो क्या करेंगे, जो उसने डिक्लेरेशन दिया था बैंक वाले उसको एकदम अलमारी में ताला लगा के रखेंगे सेफली, और कभी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट वाले मांगेंगे तो उनको ले जाके देंगे करके, ठीक है। चलिए उसके बाद जो गाइडलाइंस दे रखी है ना अंडर सेक्शन 194 क्यू से रिलेटेड गाइडलाइंस, गाइस ये भी मैं करा चुका हूं, ये भी मैं आपको करा चुका हूं। आप अगर ये नोट्स देखेंगे तो इस नोट्स में आप देखेंगे तो आप देखेंगे कि इसके बाद ही मैंने चालू किया था ये वाला, देखो ये वाली सेक्शन 194 क्यू, एक नई सेक्शन थी 194 क्यू कि अगर आपका लास्ट ईयर का टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा है और 10 करोड़ से ज्यादा है तो आपको वो 10 करोड़ से ज्यादा है, और अगर आप परचेस करते हो 50 लाख से ऊपर का तो 50 लाख के ऊपर वाले पे टीडीएस काटना पड़ेगा। कौन सी रेट से? 0.1% की रेट से इन एक्सेस ऑफ 50 लाख। याद आया थोड़ा बहुत? तो ये सब मैं करा चुका हूं आपको। और इसके जो क्लेरिफिकेशन है ना, ये क्लेरिफिकेशन मैं करा चुका हूं कि अगर आप स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू करते हैं तो क्या होगा करके, ठीक है। अगर स्टॉक एक्सचेंज में बायर सेलर का पता ही नहीं चलता, और मैंने इसके सबके एग्जाम्पल वगैरह दे रखे, आप देखेंगे बीबी परचेज द 10,000 शेयर खरीदे बजाज फाइनेंस के। फिर मैंने देखा था, बताया था 21-22 का लिमिट कैसे देखेंगे। लिमिट में ये सेक्शन आपको पता रहेगा फर्स्ट जुलाई से आई थी, तो फर्स्ट जुलाई से आई थी तो उससे पहले वाली परचेज थी उस पर टीडीएस नहीं आएगा, उसके बाद वाली परचेज पे आएगा। लेकिन 50 लाख की लिमिट देखते टाइम उसके पहले वाली परचेज है वो भी कंसिडर होगी, थोड़ा बहुत अगर याद रहेगा करके, ठीक है। और जब आप कॉम्पैक्ट से देखोगे जो मैंने आपको कराया था क्लास में वगैरह, तो उससे आप देखोगे तो आपको सब चीजें समझ में आ जाएगा। मैंने ये भी बताया था कि जीएसटी कंसिडर होगा या नहीं करके, ठीक है, जीएसटी इंक्लूड करके काटना है या एक्सक्लूड करके काटना है। तो मैंने बताया था कि जीएसटी जो है ना, अगर मान लो बिल आ गया है, पहले पहले बिल आ गया तो तो जीएसटी को अलग करके टीडीएस काटना है, बट अगर बिल पहले नहीं है आप एडवांस दे रहे हो तो पेमेंट के टाइम पे टीडीएस काटना पड़ेगा, तो पूरा जितना एडवांस दे रहे हो उस पर आप टीडीएस काट लीजिए। फिर मैंने बताया था परचेज रिटर्न का क्या होगा, नॉन रेजिडेंट बायर, तो ये मैं सब आपको करा चुका हूं। आईसीएआई ने वापस उसको रिपीट किया है, आईसीएआई ने इस गाइडलाइंस को वापस से रिपीट किया है। आप अगर देखेंगे तो ये की ये चीजें यहाँ पे इस वाले जो अमेंडमेंट वाला जो आपको दे रखा है नोट, उसमें एज इट इज वही चीजें दे रखी है। पहले तो वही बैकग्राउंड दिया इस सेक्शन का कि 194 क्यू कैसे लगती है, कब लगती है। पहला क्वेश्चन वही कि अगर आप वेरियस स्टॉक एक्सचेंजेस के थ्रू करोगे तो क्या करोगे, मैं ऑलरेडी इजी लैंग्वेज में आपको समझा चुका हूं, और वो बजाज फाइनेंस वाला एक एग्जांपल भी मैंने दिया है। उसके बाद टर्नओवर लिमिट कैसे देखने का, वो 50 लाख का, वो मैंने एक एग्जांपल के थ्रू आपको बताया हुआ है। जीएसटी परचेज रिटर्न का क्या होगा वो भी मैं आपको बता चुका हूं करके, ठीक है। अगर नॉन रेजिडेंट बायर है तो ये सेक्शन नहीं लगेगी, वो भी मैं आपको बता चुका हूं करके, ठीक है। तो यहां से लेके और आपका ये यहां तक करके, ठीक है, यहां तक मैं पूरा करा चुका हूं। यहां तक जो है वो इस नोट्स में है, एज वेल एज आप अगर देखेंगे जो मैंने मई के लिए अमेंडमेंट लेक्चर डाला था उसमें एग्जॉस्टिव मैंने कराया था, ये सब चीजें मैंने एग्जॉस्टिवली करा रखी है। अब इस बार न्यू क्या है वो यहां से है।
यहां से एक न्यू आया है, that is the new circular आया है 2021 में, सर्कुलर नंबर 20, और ये twenty fifth जुल-, ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर 2021 को आया। तो twenty fifth not September, twenty fifth November 2021 को एक सर्कुलर आया। ये भी बहुत ज्यादा इजी है, एकदम इजी इजी वाला है और ऐसा लगेगा ये तो पहले पढ़ा हुआ था। अब एक बात समझिए, सबसे पहला इन्होंने बोला कि सर अभी आप क्या बता रहे थे कि जब भी अपन बात करेंगे सेक्शन 194 क्यू की, तो 194 क्यू में आप बोल रहे हैं कि सर जीएसटी को इंक्लूड करके टीडीएस काटना है या नहीं। तो मैं आपको दो चीजें बता रहा हूं, अगर बिल पहले आ गया, इनवॉइस पहले आ गया तो इंक्लूडिंग जीएसटी पे टीडीएस काटना है, बट अगर सॉरी बिल पहले आ गया, इनवॉइस पहले आ गया तो एक्सक्लूडिंग जीएसटी, जीएसटी को हटा के फिर आपको टीडीएस काटना है। जैसे फॉर एन एग्जांपल आपका बिल है वो 1 लाख है, एग्जांपल ले रहा हूं, ठीक है, 1 करोड़ है, आपका बिल है वो 1 करोड़ है और उस पे जो जीएसटी का अमाउंट है वो 18 लाख है, बिल पहले आ गया, ठीक है, तो यहां पे आपका 1 करोड़ 18 लाख का बिल है, तो यहां पे जो टीडीएस कटेगा अंडर सेक्शन 194 क्यू वो सिर्फ किस पे कटेगा, 1 करोड़ पे कटेगा, 18 लाख पे नहीं कटेगा। लेकिन अगर आपने बिल बाद में दिया, बिल बाद में आ रहा है, पहले आप एडवांस दे रहे हो, तो एडवांस दे रहे हो तो अपने को पता नहीं ना जीएसटी कितना होगा, तो पूरे एडवांस पे आप टीडीएस काट लो, पूरे एडवांस पे आप टीडीएस काट लो। वो जीएसटी को लेके तो नोटिफिकेशन था पहले से, सर्कुलर था, लेकिन सर एक बात बताइए, अगर कोई दूसरे टैक्सेस है तो उसका क्या होगा? जैसे सर वैट है, सेल टैक्स है, एक्साइज ड्यूटी है, सीएसटी है, उसका क्या होगा? तो इन्होंने बोला उसके लिए भी वैसा ही होगा जैसा जीएसटी के लिए था। जैसा हमने जीएसटी के लिए बताया था कि पहले अगर आपके पास बिल आ जाता है तो, तो आप जीएसटी को अलग करिए और बाकी वाले अमाउंट पे टीडीएस काटे। बट अगर पहले बिल नहीं आ रहा, पहले आप पेमेंट कर रहे हो, क्योंकि TDS has to be deducted at the time of payment और crediting the party whichever is earlier. तो यहां पे इन्होंने वो क्लेरिफिकेशन दिया है। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, कंडीशन और amount on which tax is to be deducted. तो देखिए, where the tax is deducted at the time of credit of the amount in the accounts of the seller, मतलब क्रेडिट कर रहे हैं करके, ठीक है, क्रेडिट कर रहे हैं, क्रेडिट का मतलब अब बिल आ गया है। And in terms of agreement और contract between the buyer and seller, component of VAT, sale tax, excise duty, CST is indicated separately in the invoice. Invoice में सेपरेटली इंडिकेट किया हुआ है, तो इन टैक्सेस पे आपको टीडीएस नहीं काटना। Tax has to be deducted on the amount credited without including such VAT, sale tax, excise duty and CST. Same GST के लिए भी यही था, तो बाकी के लिए भी यही है। लेकिन दूसरा ये बोलता है कि where tax is deducted on payment basis, अगर आप पेमेंट बेसिस पे काट रहे हो, पेमेंट पहले कर दिया तो पूरे पे टीडीएस काट लीजिए। Tax has to be deducted on the whole amount since it is not possible to identify the payment with the tax component to be involved in the future. उसके बाद in case of the purchase return where the money is refunded by the seller, अगर मान लो आपने परचेज रिटर्न कर दिया तो क्या आपने टीडीएस काटा था वो भी रिटर्न करना है क्या? आंसर इज नो, आपको टीडीएस रिटर्न करने की जरूरत नहीं। फ्यूचर में आप और परचेज करेंगे उसके सामने टीडीएस को एडजस्ट कर लीजिएगा। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, Tax deducted under section 194Q on such purchase which is now written may be adjusted against the next purchase from the same seller. उससे जब आप नेक्स्ट परचेज करेंगे तब आप उसके सामने एडजस्ट कर सकते हैं। और अगर मान लो किसी ने कोई रिप्लेस कर दिया गुड्स, तो गुड्स रिप्लेस किया तो उसमें कुछ भी एडजस्टमेंट करने की जरूरत नहीं, क्योंकि मान लो आपने कोई गुड्स परचेज किया था, आपको ठीक नहीं लगा, आपने बोला मुझे उसके बदले दूसरा गुड्स दे दीजिए, आगे वाले ने दूसरा गुड्स दे दिया, तो ये रिप्लेसमेंट हो गया, तो उसमें कोई भी टीडीएस के बारे में कुछ करने की जरूरत नहीं है। तो ये सिंपल सा नोटिफिकेशन है करके, ठीक है, सिंपल सा सॉरी सर्कुलर है, जैसा हमने पहले जीएसटी के लिए पढ़ा था वैसा का वैसा इन्होंने अब बोला है कि दूसरे अगर कोई टैक्सेस है स्टेट के, वैट है, सेल टैक्स है, एक्साइज ड्यूटी है, सीएसटी है, तो उसके लिए भी ऐसा ही होगा जैसा जीएसटी के लिए था। चलिए अब एक और क्लेरिफिकेशन यह आया करके, ठीक है, और एक क्लेरिफिकेशन क्या है मैं आपको इजी लैंग्वेज में बता देता हूं, आप समझने की कोशिश कर लेना, ठीक है। इधर देखिए, ये आपको पता है हमने एक सेक्शन टीसीएस में पढ़ी थी। अब टीसीएस इंटरमीडिएट वाले कितना ध्यान से पढ़ते हैं, बट टीसीएस में एक सेक्शन पढ़ी थी that is 206C1 करके, और इसमें पता है एक बहुत सारे गुड्स थे। एक तो था तेंदू लीव्स, तेंदू लीव्स करके, ठीक है, एक था तुम्हारा alcoholic liquor for human consumption, उसमें एक था कोल, लिग्नाइट, आयरन ओर, ये सब चीजें थी। उसमें एक था आपका टिम्बर और फॉरेस्ट प्रोडक्ट। तो ये जो प्रोडक्ट एक स्क्रैप था, उसमें पता है आपको एक चीज मैंने बताई थी कि अगर सर, अगर सर फॉर एन एग्जांपल, अगर आप ये डिक्लेरेशन दे देते हो कि ये जो गुड्स हम परचेज कर रहे हैं ना, ये किसी और गुड्स के मैन्युफैक्चरिंग में यूज करने वाले हैं, मींस ये जो आइटम्स आप परचेज करने वाले हैं, कोल वगैरह है, ये किसी और गुड्स के मैन्युफैक्चरिंग में यूज करने वाले हैं, use in the manufacture of another goods, तो उस केस में आगे वाला जो है वो आपसे टीसीएस कलेक्ट नहीं करेगा। मींस अगर मान लो सेलर को आप ये डिक्लेरेशन दे देते हो कि सर ये जो गुड्स मैं खरीद रहा हूं ना, ये मैं किसी दूसरे गुड्स के मैन्युफैक्चरिंग में इसको यूज करने वाला हूं, तो आगे वाला जो है वो आपका टीसीएस कलेक्ट नहीं करेगा। अब एक बात बताइए, यहां टीसीएस कलेक्ट नहीं हुआ, ठीक है, लेकिन एक चीज समझना, अगर मान लो यहां टीसीएस आया होता 206C1 में, तो मैं बताऊं 194Q में टीडीएस नहीं आता, क्योंकि 194Q क्या बोलती है, 194Q जो सेक्शन है, 194Q कौन सी से वाली सेक्शन है पता है, जब आप 50 लाख से ज्यादा का अगर कोई भी गुड्स परचेज करते हैं तो। तो एक बात बताइए, अगर वो 206C1 में उसने टीसीएस कलेक्ट किया होता तो, तो मेरा टीडीएस नहीं आता, क्योंकि 194Q ये बोलती है कि 206C1 से लेके और मान लो 1F तक, वहां पे अगर मान लो टीसीएस कलेक्ट हो जाता है तो उस केस में आपका टीडीएस 194Q में नहीं आएगा। लेकिन सर मान लो आपने डिक्लेरेशन दिया है मैंने डिक्लेरेशन दिया तो आगे वाले ने टीसीएस कलेक्ट नहीं किया, क्योंकि मैंने डिक्लेरेशन कौन सा दिया है, मैंने डिक्लेरेशन ये दिया है, मैंने जो डिक्लेरेशन है वो ये दिया है कि ये जो गुड्स मैं आपसे परचेस कर रहा हूं ना, ये दूसरे किसी गुड्स के मैन्युफैक्चरिंग में यूज कर रहा हूं, ये मैं दूसरे किसी गुड्स के मैन्युफैक्चरिंग में यूज कर रहा हूं, तो आपने डिक्लेरेशन दे दिया तो टीसीएस तो कलेक्ट हुआ नहीं। तो क्वेश्चन ये आता है कि क्या 194 क्यू में टीडीएस आएगा या नहीं? आंसर इज यस। इसको लेके सीबीडीटी ने क्लेरिफिकेशन दिया, इसको लेके यहां सीबीडीटी ने क्लेरिफिकेशन दिया और सीबीडीटी ने क्लेरिफिकेशन ये दिया है कि भैया अगर मान लो आगे वाले ने डिक्लेरेशन, आप डिक्लेरेशन दे रहे हो कि ये goods manufacturing of another goods में, तो टीसीएस नहीं आएगा, लेकिन 194 क्यू में टीडीएस है वो टीडीएस आ जाएगा। तो देखिए यहां क्लेरिफाई वाला लास्ट पॉइंट मैं बताता हूं। It is clarified that the provision of section 194Q will apply in such cases covered under section 206 C one A. ये वन ए क्या होता है, आपको चाहिए तो ऐसा लिख लो कि डिक्लेरेशन देते हैं, declaration that that goods is used in the manufacturing of another goods, तो उस केस में आपका टीसीएस 206C सबसेक्शन 1 में नहीं आता है, और जब 1 में नहीं आता है करके, ठीक है, तो उस केस में आपका टीडीएस 194 क्यू में आएगा। And the buyer is to liable to deduct tax under section 194 Q if condition specified therein are fulfil. So ये एक छोटा सा क्लेरिफिकेशन है इससे रिलेटेड करके, ठीक है। चलिए उसके बाद में आप बेटर रहेगा ये अमेंडमेंट लेक्चर अब आप सुन रहे हो ना, एक बार रिवाइज कर लो पूरा सिलेबस, एक बार आप टीडीएस को रिवाइज कर लो, तब आपके दिमाग में चीजें बैठ जाएगी, फिर आप देखोगे तो आपका फटाफट फटाफट हो जाएगा। चलिए उसके बाद applicability of provision of section 194Q in case of department of government not being a public sector company or undertaking or corporation. अब सर एक बात बताओ, अगर मान लो डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट है, वो डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट अगर मान लो कोई गुड्स वगैरह बाय करती है, तो क्या उसमें भी उनको भी टीडीएस काटना पड़ेगा क्या? जो डिपार्टमेंट ऑफ गवर्नमेंट वगैरह है उनको भी क्या टीडीएस काटना पड़ेगा या नहीं काटना पड़ेगा? तो देखो क्या लिखा है यहां पे, लिखा हुआ है to be considered as buyer for the purpose of section 194Q such person should be carrying out a business और commercial activity and the total sales or gross receipt of turnover from such business commercial activity should be more than 10 crore during the financial year immediately preceding a financial year in which goods are being purchased of such person. पहली चीज 194 क्यू में टीडीएस काटने के लिए दो कंडीशन, पहली चीज आप बिजनेस प्रोफेशन करने चाहिए और लास्ट ईयर का टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा है। तो अब एक बात समझिए, वो TDS under section 194 Q is attracted और नॉट। तो सबसे पहले देखिए यहां पे टेबल बना के दिया। सबसे पहला, Can Department of Government be a buyer for the purpose of section 194Q or not? पहला, if it is carrying on business or commercial activity, means government department जो है वो अगर बिजनेस कर रहा है, कमर्शियल एक्टिविटी कर रहा है, तो, तो यस उसको टीडीएस काटना पड़ेगा, subject to fulfilment of other condition के लास्ट ईयर का टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा है। लेकिन अगर if it is not carrying on any business और commercial activity, no, since it will not be consider as buyer. अगर मान लो जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है that is not doing any business activity और कमर्शियल एक्टिविटी, तो उस केस में उसको टीडीएस काटने की जरूरत नहीं है। तो आपको ये ध्यान रखना, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है वो कुछ गुड्स बाय करता है तो टीडीएस काटना है नहीं। अगर वो बिजनेस करते हैं, कमर्शियल एक्टिविटी करते हैं, बाकी कंडीशन सेटिस्फाइड होती है तो काटना है, अगर नहीं बिजनेस कर रहे तो नहीं काटना। उसके बाद can department of centre और स्टेट गवर्नमेंट भी कंसिडर एज सेलर? क्या अगर ये सेलर, अब एक बात बताओ, टीडीएस जो काटता है वो बायर काटता है सेलर का। अब सेलर का टीडीएस काट के, एक बात बताओ, बायर जो होता है वो पेमेंट करता है तो बायर सेलर का टीडीएस काट के और गवर्नमेंट को जमा करवाता है। अब एक बात बताओ, गवर्नमेंट गुड सेल कर रही है तो क्या गवर्नमेंट का आप टीडीएस काटोगे क्या? अब गवर्नमेंट का टीडीएस काट के गवर्नमेंट को ही जमा कराओगे तो, तो गलत हो जाएगा ना। तो इन्होंने बोला नो, नहीं काटने की जरूरत, hence no tax is to be deducted under section one ninety five, one ninety four Q by the buyer. Buyer TDS नहीं काटेगा, अगर सेलर गवर्नमेंट है तो टीडीएस नहीं काटेगा, बट अगर बायर गवर्नमेंट है तो बायर टीडीएस काटेगी, लेकिन बायर जो है गवर्नमेंट टीडीएस काटेगी अगर गवर्नमेंट कमर्शियल एक्टिविटी करती है तो। उसके बाद अब पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग और a corporation establish under the state, under central state और any other such body, authority or entity would however required to comply with the provision of section 194Q and tax shall be deducted accordingly. यहाँ पे टीडीएस काटना पड़ेगा। एक बात बताओ, उसके बाद एक और clarification that is related to the 206C1G। अब एक बात बताइए, ये 206C1G क्या होता है? जी मतलब मैंने बताया था घूमने जाते हैं, तो अपन है ना इंडिया के बाहर या तो क्या भेजते थे, पैसा भेजते थे under that is remittance scheme, RBI की जो रेमिटेंस स्कीम थी उसमें आप पैसा भेजते हो इंडिया के बाहर, या फिर आप क्या करते हो कि ओटीपीपी बेचते हो। OTPP means overseas tour package programme, honeymoon के लिए फॉरेन गए एंड ऑल। तो उसमें पता है वो टीसीएस था 5% की रेट से टीसीएस सेलर कलेक्ट करता था। लेकिन यहाँ पे ये टीसीएस नहीं लगेगा अगर कोई पर्सन ऐसा है जो इंडिया का रेजिडेंट नहीं है और जो इंडिया में घूमने के लिए आया है, जो इंडिया का रेजिडेंट नहीं है और इंडिया में घूमने के लिए आया है, तो जो इंडिया का रेजिडेंट नहीं है और इंडिया में घूमने के लिए आया है तो उस पे बेटा ये वाली सेक्शन नहीं लगेगी। तो 206C1G नहीं लगेगी अगर कोई पर्सन इंडिया का रेजिडेंट नहीं है, बाहर का रेजिडेंट है और इंडिया में सिर्फ घूमने के लिए आया है तो ये सेक्शन नहीं लगेगी। तो टीडीएस से रिलेटेड ये क्लेरिफिकेशन थे, बाकी क्लेरिफिकेशन जो मैं ऑलरेडी आपको करा चुका हूं। उसके बाद ये रिटर्न फाइलिंग वाला जो ये अदर पर्सन का जो क्लेरिफिकेशन है ना, ये मैं आपको करा चुका हूं। देखिए यहाँ पे, ये देखिए अदर पर्सन वाला जो क्लेरिफिकेशन है कि रिटर्न साइन कौन करेगा, तो रिटर्न साइन में मैंने यहाँ पे बोला था कि दो केसेस में, एक तो तुम्हारा ये देखो रिटर्न साइन में मैंने आपको बोला था कि एलएलपी के केस में एनी अदर पर्सन जो है वो प्रिस्क्राइब कर सकते हैं रिटर्न साइन करने के लिए एलएलपी के केस में, एज वेल एज कंपनी के केस में भी कि any other person may be prescribe, यहां पे वो होता है स्टार मार्क लगाया था और मैंने बोला था ये एनी अदर पर्सन कौन प्रिस्क्राइब हो सकता है, तो मैंने यहां पे बताया था कि person appointed by the adjudicating authority discharging the duties और function of interim resolution professional और रिजोल्यूशन प्रोफेशनल और अ लिक्विडेटर और the case may be the under the IBC 2016, means इनको भी ये लोग साइन कर सकते हैं, तो उसी को लेके इन्होंने यहां बताया, ये मैं ऑलरेडी आपको करा चुका हूं। तो देखिए यहां पे इन्होंने लिखा है कि ये यहां पे जो लिखा हुआ है ना अदर पर्सन करके, एनी अदर पर्सन में कौन हो सकता है, तो एनी अदर पर्सन में यहां पे जो आपका हो सकता है वो कौन हो सकता है, जो एनसीएलटी है वो एनसीएलटी उसको नोटिफाई करेगी और एनसीएलटी किसको नोटिफाई करती है यहाँ पे करके, ठीक है। तो देखिए इन्होंने यहाँ पे दे रखा था कलेक्ट एनी अदर पर्सन में कौन होगा, तो CBDT vide notification number so and so specified that any other person referring in those section shall be the person appointed by the adjudicating authority. Adjudicating authority means यहाँ पे आप समझिए एनसीएलटी करके, ठीक है। एनसीएलटी क्या करती है, अपॉइंट करती है फॉर डिस्चार्जिंग द ड्यूटी और फंक्शन ऑफ इंटरिम रेजोल्यूशन प्रोफेशनल और रेजोल्यूशन प्रोफेशनल और a liquidator as the case may be under the insolvency and bankruptcy code 2016 and the rules and regulation made there under, तो वो होगा करके, ठीक है। अब एक बात समझना, इसके बाद एक और जो अमेंडमेंट है वो ये है, ये थोड़ा आपको ध्यान देना है, ये आपको थोड़ा ध्यान देना है। एक बात बताओ, रिटर्न किस किस को फाइल करना पड़ता है, तो आपको याद रहेगा रिटर्न फाइल किस किस को करना पड़ता है। एक तो अगर आपका ग्रॉस टोटल इनकम 2,50,000 से ज्यादा है। दूसरा मैंने आपको बताया था कि अगर आप कंपनी पार्टनरशिप फर्म हो तो मैंडेटरी। आपको पता है चार पॉइंट और थे जिनको रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी था। एक तो अगर आपका इलेक्ट्रिसिटी का बिल पूरे साल का वन लाख से ज्यादा है, आपने अगर करंट अकाउंट में डिपॉजिट वन करोड़ से ज्यादा किया है, आपने फॉरेन ट्रेवल पे खर्चा टू लाख से ज्यादा किया है, वो याद आया कि नहीं आया? आया, वो चार लोग थे करके, ठीक है। और एनी अदर पर्सन में भी नोटिफाइड, इन्होंने और पर्सन को नोटिफाइड किया है कि इनको भी अपना रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। किस किस को देखिए, तो इनको भी अपना रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। किस किस को? सबसे पहला ये ध्यान रखना, एग्जाम में एमसीक्यू में पूछा जा सकता है, this is the most important, mark as IMP, और इसको ध्यान रखना। तो देखिए किस किस को नोटिफाई किया है यहाँ पे। सबसे पहला, a person carrying on business, अगर कोई पर्सन बिजनेस करता है और उसका जो सेल्स है, टर्नओवर है, ग्रॉस रिसिट है, एज द केस में भी 60 लाख से ज्यादा हो जाता है तो उसको रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। बिजनेस करता है, ग्रॉस रिसिट या टर्नओवर 60 लाख से ज्यादा है, रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। और अगर आप प्रोफेशन करते हो तो ग्रॉस रिसिट 10 लाख से ज्यादा है तो आपको रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। देखिए बिजनेस वालों का टर्नओवर 60 लाख से ज्यादा है, आपको रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। प्रोफेशन वालों के लिए ग्रॉस रिसिट 10 लाख से ज्यादा है, आपको रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। तीसरा, कोई ऐसा रेजिडेंट इंडिविजुअल है जिसका एज 60 या उससे ज्यादा हो चुका है, मींस मैं बोल दूं सीनियर सिटीजन, सीनियर सिटीजन का अगर मान लो प्रीवियस ईयर में टीडीएस या टीसीएस कट चुका है, टीडीएस कट चुका है या टीसीएस कलेक्ट हुआ है उसके केस में वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज या उससे ज्यादा है तो उसको रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। बट अगर सीनियर सिटीजन को छोड़ दे, बाकी के केस में अगर टीडीएस या टीसीएस है वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज या उससे ज्यादा का डिडक्ट हुआ है, कलेक्ट हुआ है, तो उसको रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। एंड अगर आपका सेविंग बैंक अकाउंट में आप डिपॉजिट करते हो, सेविंग बैंक एक या एक से ज्यादा अकाउंट में डिपॉजिट होता है 50 लाख रुपीस या उससे ज्यादा, तो आपको रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। तो मैं बताऊं यहां पे आप पांच चीजें याद रखेंगे। सबसे पहले बिजनेस के केस में टर्नओवर 60 लाख से ज्यादा है, रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है।
प्रोफेशन के केस में ग्रॉस रिसिप्ट 10 लाख से ज्यादा है, रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। सीनियर सिटीजन के केस में टीडीएस कटा है, ठीक है, टीडीएस जो डिडक्ट हुआ है, टीसीएस कलेक्ट हुआ है, वो 50,000 रुपीज या उससे ज्यादा है, रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। अदर पर्सन के केस में टीडीएस टीसीएस कलेक्ट हुआ है, डिडक्ट हुआ है, वो 25,000 या उससे ज्यादा रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। और अगर आपका एक या एक से ज्यादा सेविंग बैंक अकाउंट है और सेविंग बैंक अकाउंट में 50 लाख रुपीज या उससे ज्यादा का डिपॉजिट हुआ है तो आपको रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। तो ये टेबल है वो आपको याद रखनी है। इसके ऊपर जो इन्होंने दे रखा है वो सब स्टोरी दे रखी है कि क्यों ये डाला वगैरह, ठीक है। चलिए उसके बाद एक और जो है अमेंडमेंट बड़ा ही सिंपल है। एक बात बताइए मुझे, मैंने आपको बताया था ये कि आधार और पैन कार्ड को लिंक कब तक कराना पड़ेगा। तो आधार और पैन कार्ड को लिंक कराने की लास्ट डेट मैंने बताई थी थर्टी फर्स्ट मार्च 2022। ये जो थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 थी, this was the last date. लेकिन मैंने बोला था इसके बाद आप लिंक कराओगे ना, इसके बाद आप लिंक कराओगे तो उसमें आपको फीस पे करना पड़ेगा। और फीस कौन सी सेक्शन में लाया था पता है आपको, याद रहेगा तो एक सेक्शन थी 234F का फीस लगेगा, मैंने कहा हजार रुपए का लग सकता है, मैक्सिमम 1000 का। तो इन्होंने उस फीस को क्या किया, उन्होंने बोला फीस में थोड़ा रिलीफ दिया कि अगर आप लिंक कराते हो थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 के बाद, लेकिन आप लिंक कराते हो थर्टीएथ जून 2022 तक, थर्टीएथ जून 2022 तक मींस थ्री मंथ, अप्रैल मई और जून थ्री मंथ तक, तो आपको 500 ही फीस लगेगा। मींस आपको जो फीस लगेगा वो ओनली 500 लगेगा, लेकिन अगर आप उसके बाद में लिंक कराते हो तो उस केस में आपको 1000 रुपीज फीस लगेगा। तो ये एक छोटा सा अमेंडमेंट है कि आधार कार्ड और पैन कार्ड को आपको लिंक कराना पड़ता था थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक, उसके बाद आप लिंक कराते हो, और थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद अगर थर्टीएथ जून तक लिंक करा दिया तो, तो आपका फीस है वो 500, और थर्टीएथ जून के बाद अगर आप लिंक कराओगे तो 1000 रुपीज का फीस लगेगा। ये आपको याद रखना है। चलिए अब एक और लास्ट अमेंडमेंट है, नॉट मोर इंपॉर्टेंट, बट क्या अमेंडमेंट है मैं बता दूं। एक बात बताओ, जैसे ही मैंने आपको बताया था कि थर्टी फर्स्ट मार्च तक आप अगर अपने पैन और आधार को लिंक नहीं कराते हो तो आपका पता है पैन कार्ड इनऑपरेटिव हो जाएगा। और इनऑपरेटिव का मतलब क्या होता है, पैन कार्ड है ना आपका एकदम दिया ही नहीं वैसा, जहां पे भी आप पैन कार्ड दोगे बोलेगा नहीं नहीं यार गलत है, गलत पैन कार्ड है, और इनऑपरेटिव होगा। और इनऑपरेटिव होगा तो आपके साथ में क्या क्या होगा पता है तुमको, इनऑपरेटिव होगा तो आपके साथ में कुछ भी हो सकता है। क्या क्या होगा, सबसे पहले पर्सन रिटर्न ही फाइल नहीं कर पाएगा क्योंकि उसका पैन कार्ड ही इनऑपरेटिव हो गया तो वो रिटर्न ही फाइल नहीं करेगा। उसके साथ उसके जो पेंडिंग रिटर्न है, रिटर्न पहले फाइल कर दिया था, उसका असेसमेंट होना है, प्रोसेसिंग होना है, वो प्रोसेसिंग ही नहीं होगा। उसका अगर इनकम टैक्स का कुछ रिफंड बनता है तो वो रिफंड ही नहीं मिलेगा करके, ठीक है। उसके साथ साथ में उसका जो बैंक केवाईसी है वो बैंक केवाईसी वगैरह नहीं होगा, मतलब बड़ा ब्लंडर हो जाएगा लाइफ में, बड़ा ब्लंडर हो जाएगा। तो इन्होंने क्या किया पता है, एक इसमें रिलीफ दी कि चलिए आपका पैन कार्ड इनऑपरेटिव होगा, लेकिन उसके जो कॉन्सिक्वेंसेज है ना वो हम एक साल के लिए डेफर कर देते हैं। आपका थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक आपके ऊपर कोई कॉन्सिक्वेंसेज नहीं आएगा। ये कॉन्सिक्वेंसेज की डेट जो पहले जो थी that is thirty first March 2022 थी, उसको बढ़ा के उन्होंने थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 कर दिया और बोला कि इस डेट तक आपके ऊपर कोई कॉन्सिक्वेंसेस नहीं आएगा। मीन्स आपका जो पेन है, इन सिंपल वर्ड में बता दूं, इनऑपरेटिव के जो कॉन्सिक्वेंसेस है वो आप पे नहीं आएंगे। उन्होंने ये एक रिबेट दिया। तो देखिए, पहली चीज मैं दो चीजें बताता हूं। पहली चीज तो आपको पेन और आधार कब तक लिंक करवाना था, थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक। अगर आपने थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक नहीं कराया तो आपका पेन इनऑपरेटिव हो जाएगा और बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेज हो गए। जब भी पेन दोगे बोला गलत है, ऐसा था। अब एक और चीज समझना, अब थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद आप अगर लिंक कराते हो, थर्टीएथ जून तक करा लेते हो, आपको 500 फीस देना है, उसके बाद कराते हो तो आपको 1000 फीस लगेगा। लेकिन एक बात बताओ, इनऑपरेटिव होने के कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, उसके जो मतलब क्या बोलते हैं, उसके जो क्या बोलते हैं, उसके अगर आपने इनऑपरेटिव हो गया तो कॉन्सिक्वेंसेस, आपका पेन बैंक में केवाईसी नहीं होगा करके, ठीक है, आप जो भी रिटर्न ही फाइल नहीं कर पाओगे तो कॉन्सिक्वेंस तो बुरे बुरे हो जाएंगे। तो इन्होंने बोला इस कॉन्सिक्वेंसेस को हम एक साल के लिए डेफर कर देते हैं टिल थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक। उन्होंने वो कॉन्सिक्वेंसेस को डेफर कर दिया कि उस डेट तक आपका कोई भी कॉन्सिक्वेंसेस नहीं होगा, डोंट वरी अबाउट that, ऐसा इन्होंने बोला है करके, ठीक है। तो ये लास्ट वाला जो अमेंडमेंट है ना वो तो इतना इंपॉर्टेंट है नहीं आपके लिए, आप लेकिन ये 500 और 1000 वाला है वो आप याद रखेंगे। बस इतने से अमेंडमेंट है मेरे हिसाब से, कितना आधे घंटे का लेक्चर हुआ, इतने से आपके लिए अमेंडमेंट है, इससे ज्यादा अमेंडमेंट नहीं है करके, ठीक है। बस आप इतना सा पढ़ लो और बाकी जो मई वाला मैंने आपको पढ़ा रखा है, जो मैंने आपको क्लास में पढ़ा रखा है उसको आप कर लो। देखो बेटा, टैक्स का पेपर ऑब्वियसली डिफिकल्ट आता है, रिजल्ट से भी आप देख सकते हैं कि टैक्स में जिसके 40-45 मार्क्स आया वो पास हुआ है करके, ठीक है, बिकॉज बाकी सब्जेक्ट में मार्क्स ईजी मिलते हैं, बट टैक्स में obviously they test at very good level करके छोटे छोटे पॉइंट है वो पूछते हैं, इतना मतलब लाइक जो ऐसी ऐसी चीजें वो लोग पूछ लेते हैं टैक्स में जो एक्सपेक्ट नहीं करते इंटरमीडिएट के बच्चों से, बट वो पूछते हैं। तो मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है, आप बहुत ही छोटे हो, नन्हे मुन्ने बालक हो करके, ठीक है, पहली चीज़ तो थोड़ा मोटिवेट रहो करके और पढ़ाई पे लग जाओ। अभी आने वाला टाइम है, हंड्रेड डेज है, just give hundred percent for hundred days. Hundred days के लिए हंड्रेड परसेंट दे दो। हर दिन को आप इवेल्युएट करो कि आज मैंने मेरा कितना किया और कितना अच्छे से मैंने पढ़ाई किया है और कितना अच्छे से दिया है। अगर आप अपना हंड्रेड परसेंट देते हो, मैं श्योरली बोल सकता हूँ आने वाला रिजल्ट नवंबर का बहुत अच्छा रहेगा इंटरमीडिएट बच्चों के लिए और आप आराम से क्लियर कर जाओगे। एक और चीज़ ध्यान रखो बेटा, आप है ना थोड़े इसके साथ साथ में आपको एमटीपी और आरटीपी सॉल्व करना है। एमटीपी कौन सा मॉक टेस्ट पेपर जो मई वाला था ना उसको भी सॉल्व करो, जो मई वाला आरटीपी था ना, आरटीपी और एमटीपी उन दोनों को सॉल्व करो, और अभी नवंबर वाला जो मॉक टेस्ट पेपर आएगा और रिवीजन टेस्ट पेपर आएगा उसको खुद सॉल्व करो। एक बार बैठ के ना सॉल्व करो और सॉल्व करने के बाद आप देखो आप कहाँ गलती कर रहे हो और गलती कर रहे हो उस पर आप इवेल्युएट करो, क्योंकि क्या होता है ना बहुत बार इंटरमीडिएट के बच्चों को लिखना ही नहीं आता है। तो प्लीज़ आप इन चीज़ों पर थोड़ा वर्क करिए। बाकी ऑब्वियसली भगवान आपके साथ है, don't worry about that, be confident in the life करिए, ठीक है, और हो जाएगा, टेंशन मत लो, मैं बोल रहा हूँ हो जाएगा। इस बार पूरा जोर लगा दो करके, ठीक है, हिम्मत नहीं हारनी है करके, और पूरा जोर लगा लो और आराम से हंड्रेड डेज तक आप पढ़ाई कर लो, इजीली आपका हो जाएगा। Thanks a lot people, that's enough for today from my side. ये आपके अमेंडमेंट थे, इसके अलावा आपके कुछ भी अमेंडमेंट नहीं है। Thank you.